नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों हम बात करेंगे मिथुन राशि वाले जातकों के लिए 13 जून शनिवार का दिन कैसा रहेगा। व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही आज के दौरान बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में भी आपको बताएंगे। आपको बताएंगे आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है, कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी हो सकेंगे, आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए आप क्या करें, क्या न करें, क्या कहते हैं आपके सितारे और आप किस प्रकार से अपने समाज में अपनी एक अलग छवि, अलग पहचान बना सकते हैं, समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं, किस प्रकार से आपके मान मर्यादा में बढ़ोतरी होंगे और आपको बताएंगे कि आपको अपने कर्जों से किस प्रकार छुटकारा मिल सकता है, आप अपने जीवन में किस प्रकार सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आपके सितारे बुलंद रहने वाले हैं। आपको इन समय अचानक से धन लाभ होने के योग बन रहे हैं तथा किसी खास दोस्त से आपको अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए चर्चा भी करनी पड़ सकती है। आपको अपनी चर्चाओं का उचित सार भी प्राप्त होने वाला है। दाम्पत्य जीवन में आपकी मधुरता बनी रहेंगी और जीवन साथी के साथ आप अपने संबंधों को भी बेहतर कर सकते हैं। आपके द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय, बड़े कदम आपको काफ़ी सहायता कर सकते हैं। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन साथी को कोई गिफ्ट देने का वादा भी कर सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपके दाम्पत्य जीवन में भी काफ़ी मधुरता बढ़ी रहेंगी। और मिथुन राशि के जो लोग मॉडलिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं उन लोगों को किसी अच्छी ब्रांड के लिए काम करने का ऑफर भी आ सकता है। आपको काम करने में काफ़ी खुशी भी प्राप्त होंगे, परंतु आपके पिता की सेहत आपको परेशान कर सकते हैं। ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों को स्वास्थ्य का ध्यान विशेष रूप से रखना होगा। आपका यह समय काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। साथ ही आपकी पदोन्नति की बात भी चल सकती हैं। नौकरी पेशा वाले जातकों को कार्य क्षेत्र में अतिरिक्त कार्यभार की जिम्मेदारियां भी सौंपी जा सकती हैं, जिनको अगर आप सही तरीके से निभाते हैं तो आपको ज़रूर ही पदोन्नति मिलेंगी और आपकी जितनी भी परेशानियां हैं वे दूर होंगी। मित्रों, अगर आपको पदोन्नति चाहिए, अगर आपको अपने सैलरी में बढ़ोतरी चाहिए और अगर आप ऐसा चाहते हैं कि आपके संबंध काफ़ी बेहतर हों, तो आप अपने बॉस या और अपने सहकर्मियों के साथ अपने संबंधों को, व्यवहार को सुदृढ़ बनाने अवश्य ही प्रयास करें, ताकि आपको आपके व्यवहार के चलते, आपके ज्ञान के चलते और आपके अद्भुत शान के चलते आपके ऑफिस में आपके सहकर्मी और आपके अधिकारी जो हैं वे आपका सपोर्ट कर सकें और आपको नौकरी में पदोन्नति भी प्राप्त हो सकें। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप कुछ नया सीखने का भी मौका प्राप्त कर सकते हैं। आपको ऑफिस में नए प्रोजेक्ट पर कार्य करने के मौके भी प्राप्त होंगे। आप नया सीख सकोगे तथा मिथुन राशि की महिलाओं को अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देने की ज़रूरत रहेंगे। मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने स्वास्थ्य को विशेष रूप से ठीक करने का प्रयास करें। आपको अपने दाम्पत्य जीवन को भी बेहतर बनाने के लिए प्रयास करने होंगे तथा आप लोगों के बीच जो भी गलतफहमियां हैं, जो भी आपकी अड़चने हैं, उनको दूर करने की आप अवश्य कोशिश करें। मिथुन राशि वाले जातक अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। मन में नई चीज़ों की जानने की उत्सुकता बनेंगे। नई चीज़ों को जानकर आप काफ़ी प्रसन्न होंगे। भाई बहन आपकी पूरी मदद करेगा। जीवन साथी को लेकर आपकी जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। आप जीवन साथी के सारे दुख और तकलीफ़ों में काफ़ी शामिल होंगे। जीवन साथी की सारी इच्छाओं को भी पूरी करने में आप काफ़ी सक्षम होंगे। जीवन साथी आपके सारे सुख दुख को काफ़ी बांटने में सहायता कर सकते हैं। मिथुन राशि के टीन एजर के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। जो लोग नवयुवक हैं, बेरोजगार हैं, विद्यार्थी हैं और इस समय अपने कार्य क्षेत्र को लेकर काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, उन लोगों के लिए यह समय थोड़ा सा विविधापूर्ण रह सकता है। वे पढ़ाई में डिस्ट्रैक्ट हो सकते हैं, पढ़ाई का मन भी नहीं लग सकता है और आप खेलकूद या वीडियो गेमिंग जैसे प्लेटफॉर्म में भी अपना समय व्यतीत कर सकते हैं। इनसे आपको मानसिक शांति तो मिलेंगी, परंतु भविष्य में इसको लेकर काफ़ी आपकी अड़चनें उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों को थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे और सभी चीज़ों को आपस में मिला जुला कर करने का प्रयास अवश्य करने होंगे। मित्रों, आप काफ़ी ऊर्जावान बने रहेंगे और आपको वर्क प्लेस पे आप जहाँ भी काम करते हैं तो आपको वहाँ पर कुछ नई जिम्मेदारियाँ भी सौंपी जा सकती हैं। विद्यार्थियों को भी कुछ नए काम होमवर्क मिल सकते हैं। लंबेट को कोई सरप्राइज भी मिल सकता है। जो लोग काफ़ी लंबे समय से लंबेट हैं, लव रिलेशनशिप में हैं, वे अपने बंधन को शादी के बंधन में जोड़ने का प्रयास कर सकते हैं। वहीं मिथुन राशि के जो लोग अविवाहित हैं और काफ़ी लंबे समय से विवाह के लिए काफ़ी वो तत्पर हो रहे हैं, परंतु उनके विवाह में किसी प्रकार की कोई अड़चने आए दिन आधा कर रही हैं, तो ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों को उन सभी चीज़ों पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेंगी। आप अपनी जिम्मेदारियों को समझने का प्रयास करें। आपको निश्चित तौर पर विवाह के अच्छे और सुंदर प्रस्ताव भी प्राप्त होंगे। आपका विवाह भी तय हो सकता है या आपके विवाह की बात भी चल सकती है, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। विद्यार्थियों के लिए आपका समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। विद्यार्थियों को काफ़ी अच्छे और नए कार्यों को करने में काफ़ी सफलता होंगे। मित्रों, आप अपने जीवन साथी के साथ बातचीत करते समय आपको थोड़ा सा धैर्य रखने होंगे। आप अपने जीवन साथी को समझने का प्रयास करें। आपका ज़्यादा समय क्रिएटिव कामों में व्यतीत होगा, अर्थात आप कुछ नया जानने का, सीखने का या फिर कुछ नया करने की कोशिश भी कर सकते हैं। आपके दिनचर्या में बदलाव आ सकता है। मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप कोई बड़ा फैसला बिना सोचे समझे न लें, अन्यथा आपको लेने के देने भी पड़ सकते हैं। ऐसे में मिथुन राशि वाले जातकों को किसी भी प्रकार के कोई भी फैसला लेना है, चाहे वह फैसला आपके जीवन से हो, आपके घर परिवार से हो या फिर आपके ऑफिस के कामकाज से या फिर किसी भी प्रकार के कोई भी काम भार हो, तो आप अपने फैसलों को लेने से पहले अपने माता-पिता और अपने बड़ों की सलाह अवश्य लें। बिना सोचे समझे कोई भी फैसला या कोई भी बड़ा कदम ना उठाएं। विद्यार्थियों के लिए भी यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आप सही दिशा में आपको प्रयास करने होंगे तथा अगर आपने किसी को पैसे उधार दिए थे तो वो भी उधार दिए हुए पैसे भी आपके वापस आपको प्राप्त हो सकते हैं और आप इनसे भी काफ़ी प्रसन्न होंगे। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफ़ी सहयोगी और उपयोगी दोनों तरीके से व्यतीत होगा। आप जिस प्रकार से इसका उपयोग करोगे आपको भविष्य में उतनी ही ज़्यादा सफलता प्राप्त होंगे और आपको आपके कामकाज का उचित दिशा भी प्राप्त होने वाला है। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को भाई बहनों के साथ साथ माता पिता का भी सपोर्ट प्राप्त होगा तथा जो लोग बेरोजगार हैं, जो लोग काफ़ी लंबे समय से रोजगार की प्राप्ति करना चाहते हैं, उन लोगों को रोजगार की अवश्य प्राप्ति होंगी। आपके व्यापार में आ रही अड़चने भी आपकी स्वतः ही दूर होने वाली हैं तथा आपको अपने विचारों को दूसरों के साथ शेयर करने के बेहतरीन अवसर भी मिलेंगे। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों के लिए यह समय काफ़ी उपयोगी रहेगा और अगर आप काफ़ी लंबे समय से बेरोजगारी का आलम भी झेल रहे हैं, आप काफ़ी बेरोजगार हैं, तो आपको रोजगार की प्राप्ति होंगी। और अगर आप व्यापार करते हैं और ख़ास तौर पर ग्रोसरी से संबंधित व्यवसाय करते हैं तो आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा और आप नए एग्रीमेंट को भी कर सकते हैं। नए एग्रीमेंट को करने से आप पूरे दिन काफ़ी प्रसन्न रहेंगे, आपके जीवन में नई खुशियां भी जागृत होंगी। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को बताना चाहेंगे कि आप अपने जीवन साथी के साथ बात करते समय अपनी भाषा का विशेष ध्यान रखने की कोशिश करें। इनसे रिश्तों में आपके मिठास बढ़ेंगी और कुछ घरेलू वस्तुओं की खरीदारी करने का भी मन आप बना सकते हैं। आपके सकारात्मक व्यवहार से आपके माता पिता भी काफ़ी प्रसन्न होंगे। मित्रों, मिथुन राशि वाले जातकों को आज के दिन जीवन में सुनहरे पल लेकर आने वाला है। आर्थिक रूप से आप मजबूत रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में आपसी विश्वास के सहारे आपके संबंधों में मजबूती आएंगी। सोशल साइट पर आप किसी पुराने मित्र से बात कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको अपने कार्य क्षेत्र में काफ़ी नई जिम्मेदारियां भी प्रदान की जा सकती हैं। व्यापार में आपको लाभ होने के योग बन रहे हैं। नवविवाहित लोगों के लिए यह दिन काफ़ी बेहतरीन साबित होगा। प्यार भरे नोकझोंक होंगे, रिश्तों में मजबूतियां बरकरार रहेंगे तथा मिथुन राशि के छात्रों को अपना खुद का रास्ता बनाने के मौके मिलेंगे। परिवार में खुशी का माहौल भी बनेगा। लंबेट के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।